हाला दोस्तों नमस्कार जैमातादी मारे यूटूब चैनल पर आपका एक बार फिर से हार दिख स्वागत बहुत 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 हो इनन्दन और मैं अशरानी आज शुगर वाले भाई बैनों के लिए बहुत यह च्छी रस्पी लेकराई हूँ शुगर में खान पान विशेश महत्व रखता है इसलिए शुगर वालों को खान पान ऐसा करना चाहिए जिससे उन्हें कोई नुक्सान नहों बलके फाइदा ही हो इसलिए मैं शुगर वाले भाई बैनों के लिए अलग-अलग ऐसी भी बनाती हूँ जिससे वैं बेफिकर होकर खा सके और उन्हें उससे कोई नुक्सान भी नहों बलके फाइदा ही हो आज मैं शुगर वाले भाई बेनों के लिए ऐसी चटनी बनाऊँगी जिससे उनके खाने का स्वाथ दुगना बढ़ जाएगा और उन्हें कोई नुक्सान भी नहीं होगा यह देखे पोदीना आज मैं पोदेनी की चटनी बनाऊँगी जी हाँ दोस्तों जैसा कि आप सभी भली परकासे जानते हैं पोदीना अनेक ओसदेगुणों के खान होती है और पोदीना बाज़ार में आसनी सी मिल जाता है कुछ लोग तो इससे घर में गमले में लगा कर रखते हैं अगर आप चाहिए तहाँ घर मे भी लगा सकते हैं ऑर यसोगर वालोग के लिए वहाद hen पाया जाता है यह देखिए हरी मिर्च को भी हम चटनी में इस्तमाल करेंगे चटनी बनाने से पहले तमाम शुगर व्यवीपी वाले भाई बैनों से विंती करती हूं जैसा मैं हर बार करती हूं कि सैर जरूर करें 45 मिट सुबए 45 मिट श्याम को सैर करते समय हलका सकती चले और अपना खान पान सोच समझकरी करें लिकी सबस्काल्य मैं जुके से शुप दिन्म का जेसे का जी के शुचकत कम ढूंभ द डू करींगे की सैरी सते निकाल लेना और पतते-पते इतार लिए Gobierno अगर रेंधर ये पच्ची है तो हम इसको थोड़ा सा ले लेंगे नहीं तो पत्ते पत्ते लेंगे और यह सबी के लिए फैदे मन दोती है अब देखे सारा पोदीना ऐसे साप कर लेना और इसको पहले अच्छी तरह से दो लेना और एक बार इसको पत्ते तोड़ने के बाद भी दोना है अभी देखें प्याज लेनी एक हमने चीली कर रखिया दूसरी को चीले पहले इसको पाट लेगे आप लेगे पाटने के बाद चटनी बनाएंगे कुछ लोग मिच्ची में बनाते हैं और कुछ सील बट्टे पर बना आजम सील बट्टे पर बनाएंगे सील बट्टे पर इसका स्वाथ दुगना होता है और बहुत ही फैयदे में दोत्ते हैं यह देखें प्रिवट्टा अब इसको पतिने कश पड़ालेंगे तर डाल देना और यह हरी मिर्च इनकी बिए दून्पी निकाल देंगे और इसको को इसी के अंदर कुढ़ लेंगे आप चाहिए तो इसको अलग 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 पीश सकते हैं उसके बाद मिक्स कर लेना जैसे प्याज हरी मिर्च और पोदीना अलग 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 तो हम एक साथ इसको बारिक करेंगे हरी मिर्च आप अपने स्वाद के साथ से डालिए हम जादा जीतना भी करना चाहते हैं इतना ही लीजिए इसको एक दम बारिक कर लेंगे है को ऊच्छ साथ कर लेना और है इसको भील कल आसानी में शेबन जाती थे आपको देखने में मस्किल लग रहा होगा वरनतों बहुत आसानी में जाती है क्छ कफो लोग इसे दर दर पसंद करते हैं और फोछ लोग बारीख अब जैसा भी खाना चाहते हैं यह सवेश अगर आर पीस यह अगर दर घाला चाहते हैं तो इसको ऐसे ही रखें अब यह देखें इसमें नमक डालेंगें देखिए सेंध नमक डालने हैं । स्वाध अनुसार अब भी हम इसमें एक चीज और डालेंगे जो इसके खाने का स्वाद और भी दूगना कर देगी हमारी चटनी अच्छे बारिक हो चुकिया अब हम इसको किसी बर्तन में डाल लेंगे देखे सारी डाल लेंगे अब इसको काट लेंगे इसको काट लेंगे इसका रस इसमें डाल देंगे बीज निकाल देते हैं बीज नी डालना पूरे निम्बू का रस डालना है बीज नी काल देने अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे यह देखे हैं हमारी पोदीने की चटनी बिल्कुल तयार है जो शुगर वाले भाई बैनों के लिए बहुती फैयदे मंद होती है पोदीना और प्याज और निम्बू यह तीनों ही शरीर में पानी की कमी को भी पूरा करते हैं इसलिए फैयदे मंद होती है और शुगर वाले इस चटनी को अपनी डाइट में जरूर सामील करें यह खाने का स्वाद भी बढ़ाती है और फैयदे मंद भी होती है वैसे तो सभी के लिए फैयदे मंद है और देन्यावाद दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आयो लाइक सेर जरूर करें और हमारे चैनल पर बने रहें नहीं नहीं जानकरी पाते रहें जैमाता दोस्तों